दोस्तों नमस्कार। राजनीति और सियासत जी नहीं, संसदीय राजनीति जी नहीं, लोकतंत्र बिल्कुल नहीं, संविधान कतई नहीं। इस देश को इन शब्दों की जरूरत नहीं है, इस देश को जादू की जरूरत है। एक ऐसे जादू की जिसके जरिए इस देश में जो बैंक कंगाल हो रहे हैं वहां पर पैसा लौट आए। इस देश को एक ऐसे जादू की जरूरत है जहां पर इस देश के सार्वजनिक संस्थानों को जो घाटा हो रहा है वह पूरा हो और मुनाफे में सार्वजनिक संस्थान फिर से दौड़ने लगे। इस देश को एक जादू की जरूरत है जिसके बाद इस देश में नई शिक्षा प्रणाली जो लागू न्यू एजुकेशन पॉलिसी के जरिए की जा रही है, उसके बाद इस देश में छात्र हायर एजुकेशन के लिए इस देश को छोड़ना भूल जाएं। इस देश को सही मायने में एक ऐसे जादू या फिर एक ऐसे काले जादू की जरूरत है जो इस देश में चल पड़े तो इस देश में भूख और मुफलिसी खत्म हो जाए। पांच किलो अनाज बरसों बरस तक हर किसी के घर खुद ही पहुंचता चला जाए। जादू से देश चलता है? जी नहीं, जादू से देश चलता नहीं है। लेकिन भारत की जो आर्थिक परिस्थिति हो चली है उसमें अगर जादू नहीं चला तो फिर सब कुछ खत्म मान लीजिए। और 2024 बड़े दूर की गोटी है ये, या बहुत दूर की तारीख है ये, क्योंकि उससे पहले इस देश की जो आर्थिक और माली हालत जिस दिशा में देश बढ़ चुका है उसमें इस देश का कोई भी प्रोजेक्ट पूरा होना नामुमकिन है। ऐलान दर ऐलान होते चले जाएंगे। सही मायने में वाकई एक जादू की छड़ी इस देश के प्रधानमंत्री को चाहिए। उस जादू की छड़ी को घुमाते ही सवाल खुद के औरे का नहीं है, इस देश को बकायदा भूख प्यास मिटाने और इस देश की इकोनॉमी को आगे बढ़ाते हुए इस देश की स्थिति को बरकरार रखने वाला जादू भर चाहिए। और यह जादू मौजूदा वक्त में गवर्नेंस के हाथ से होगा नहीं। इस देश की कानून व्यवस्था भी गवर्नेंस के जरिए चल नहीं पाएगी। इस देश में बैंकों की परिस्थिति, इस देश में सार्वजनिक उपक्रमों की स्थिति, इस देश में ऐलान होते प्रोजेक्ट दर प्रोजेक्ट की परिस्थिति, यह सब इस देश में सत्ता के जरिए चल पाए असंभव सा हो चला है। क्योंकि आज जिन बातों का जिक्र है उसके लिए तो यकीनी तौर पर इस देश को एक जादू चाहिए। वो जादू काला जादू हो, पीला जादू हो, नीला जादू हो, सफेद जादू हो, जो भी जादू हो, लेकिन बिना जादू के मौजूदा परिस्थितियों से भारत कैसे उबर पाएगा शायद कोई नहीं जानता।
इसीलिए क्या प्रधानमंत्री आजकल जादू का जिक्र करने लगे हैं? हमें लगता है कि जादू का जिक्र इसलिए हो चला है क्योंकि मौजूदा परिस्थिति संभाल पाने में राजनीतिक सत्ता नाकाम तो नहीं हो चली है। और नाकाम तो कई राजनीतिक सत्ताएं हर वक्त हुई हैं, लेकिन फिर भी उन्हें यह हमेशा से लगता रहा शायद आने वाले वक्त में राजनीतिक परिस्थितियों के मद्देनजर देश को संभाल लिया जाएगा। लेकिन अब ऐसा लगने लगा है कि जो भी आगे आएगा उसके हाथ पांव फूल जाएंगे अगर उसके पास जादू की छड़ी ना हो तो। आप कहेंगे इतने जादू की जरूरत झटके में क्यों पड़ गई? हमें लगता है कि आज उन स्थितियों को समझ लीजिए जिन स्थितियों के आश्रय हम जिक्र कर रहे हैं कि क्यों गवर्नेंस फेल है और क्यों modi सरकार को उस जादू की जरूरत है जो जादू दुनिया में कहीं नहीं है। जी, काला जादू भी नहीं, वह भी नहीं है। तो भी जादू का जिक्र इसलिए क्योंकि सरकार की अपनी रिपोर्ट कहती है कमोवेश हर क्षेत्र में हम पिछड़ रहे हैं, घाटे में जा रहे हैं और कहीं फेल तो नहीं हो गए और पास कैसे होंगे इसका रास्ता सूझता नहीं है क्या? सरकार खुद कहती है कि हमने लगभग एक हजार पांच सौ अड़सठ प्रोजेक्ट का ऐलान किया। यह इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े हुए प्रोजेक्ट हैं, लेकिन उसको हम पूरा कर पाने में संभव नहीं हो पा रहा है क्योंकि बजट हमारे पास नहीं है। क्योंकि हम जो लैंड इक्वेशन लेते हैं, यानी भूमि ग्रहण जो करते हैं, उसकी एवज में जो पैसा जिनसे भूमि ली जाती है उनको जो देना पड़ता है उसका पैसा हमारे पास नहीं है, यानी फंडिंग की तंगी आ चुकी है, लैंड एक्विजिशन हो नहीं पाएगा और ऐसे में पुनर्वास तो बहुत दूर की बात है। और रीसेटलमेंट इशू में भी वही पैसे का जिक्र है जो हमारे पास है नहीं। इससे हट के कुछ प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं जो इन्वायरमेंट की वजह से फंसे हुए हों या फिर लॉ एंड ऑर्डर की वजह से। दोनों परिस्थितियों में इस देश में पर्यावरण भी लोगों के लिए रोजगार और जिंदगी से जुड़ा हुआ सच है और कानून व्यवस्था के आसरे लोग अपनी मांगों को ना रखें, यह भी सुलझा पाने में सरकार सक्षम नहीं है। एक हजार पांच सौ अड़सठ प्रोजेक्ट, इसमें से 721 प्रोजेक्ट डिले में है। डिले यानी देर से चल रहे हैं। अलग-अलग सेक्टर में अलग-अलग तरीके से, मसलन पेट्रोलियम मिनिस्ट्री में एक सौ उनचालीस प्रोजेक्ट में से सबसे ज्यादा 91 प्रोजेक्ट्स अटक गए हैं। इस देश के रेलवे में लगभग 211 प्रोजेक्ट्स में से 127 प्रोजेक्ट अटक चुके हैं। इस देश के जो रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे से जुड़े हुए जो प्रोजेक्ट हैं, 843 में से 301 प्रोजेक्ट डिले हो गए हैं।
और इन सब के साथ जो कॉस्ट चाहिए इन सबको पूरा कर दिया जाए। कल तक वो कॉस्ट 22 लाख करोड़ में हो जाता, अब वो कॉस्ट बढ़कर 26 लाख करोड़ को पार कर गई है और 2024 तक यह प्रोजेक्ट इसी तरह अटके रहे तो यह 30 लाख करोड़ भी पार कर जाएंगे। यानी प्रोजेक्ट का ऐलान कर रहे हैं, पूरा कर पाने के लिए जादू की छड़ी चाहिए। सत्ता के पास वो जादू की छड़ी है नहीं। और जो पावर सेक्टर है, जो कोल सेक्टर है, जो एटॉमिक एनर्जी प्रोजेक्ट से जुड़े हुए जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर के मसले हैं, सब अटके पड़े हैं, पैसे की तंगी है। अगला सवाल, जिस दौर में दुनिया भर में वह योजनाओं के तहत जो सरकार अपने संस्थानों को लाभ पहुंचाती है उसमें बेसिक एनर्जी का हिस्सा आता है। भारत कोई युद्धग्रसित क्षेत्र नहीं है। रूस और यूक्रेन के भीतर जो संकट आया है युद्ध के बाद, वहां पर भी जो पेट्रोलियम से जुड़ी हुई कंपनियां हैं उनको घाटा नहीं हो रहा है, लेकिन उस युद्ध से दूर भारत की राजनीतिक परिस्थितियों ने इस देश में कुछ ऐसी स्थिति पैदा कर दी कि यहां की हर सरकारी पेट्रोलियम कंपनी घाटे में चली गई। और पहली तिमाही के रिजल्ट साफ तौर पर बताते हैं कि ऐसी स्थिति इस देश में पहले कभी नहीं थी। यानी अप्रैल मई जून पहली तिमाही का जो रिजल्ट आया उसमें जानकारी आई कि हिंदुस्तान पेट्रोलियम दस हजार एक सौ छियानवे करोड़ रुपए के घाटे में, भारत पेट्रोलियम छह हजार दो सौ इक्यानवे करोड़ के घाटे में, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन एक हजार नौ सौ बानवे करोड़ के घाटे में, यानी तीनों बड़ी कंपनियों को मिला लीजिएगा तो तकरीबन अट्ठारह हजार करोड़ से ज्यादा का घाटा पहले तीन महीनों में इन तीन कंपनियों के मार्फत चल पड़ा है। जादू की छड़ी चाहिए जिसके जरिए ये लाभ में आ सके, क्योंकि हमें राजनीति करनी है और राजनीति के आसरे इस देश की कंपनियों को चलाना है। तो राजनीति कहती है कि पेट्रोल डीजल महंगा मत कीजिए, तो हमने सस्ता कर दिया। दुनिया के बाजार में हमारा आयात सबसे ज्यादा अब भी है। स्थिति इतनी नाजुक हो गई कि जब हम फ्री ट्रेड के साथ यूएई के साथ समझौता करते हैं तो वहां पर भी हमारा व्यापार घाटा पिछले बरस की तुलना में लगभग तीन से चार गुना एक झटके में बढ़ जाता है। यानी एक वक्त 90 मिलियन डॉलर और उसके बाद एक झटके में साढ़े तीन बिलियन डॉलर। इसका मतलब क्या है? यानी हमारे फ्री ट्रेड की सोच भी हमारे अनुकूल नहीं है। हमारे अपने सार्वजनिक संस्थानों में पेट्रोल और डीजल से जुड़ी कंपनियों के भी अनुकूल परिस्थिति नहीं है, क्योंकि हमें राजनीति साधनी है और सत्ता में बने रहना है। तो फिर जादू की छड़ी चाहिए, एक ऐसी जादू की छड़ी जिसके जरिए हम ये बता सकें कि हमने अगर 6 अप्रैल के बाद कीमतें नहीं बढ़ाई है, जनता को राहत दी है, तो हम उस घाटे को सह पाने में सक्षम है।
यहाँ घाटा, वहाँ इंफ्रा प्रोजेक्ट नहीं हो पाता है, वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ा प्रोजेक्ट नहीं हो पाता है। जनता के पास परेशानियों का सिलसिला शुरू होता है। जनता के सामने परेशानी तो उस पर फिर टैक्स लाद दिया जाता है, वहाँ से टैक्स के जरिए पैसा सरकार वसूली शुरू करती है। वो पैसा निकल कर आता है तो फिर पॉलिटिकल काम में उस पैसे को लगा दिया जाता है। और सरकार की परिस्थिति ये आ गई कि अगर वेतन और पेंशन और इस देश में जितने बड़े संस्थान चलते हैं उसमें वो सीबीआई का भवन हो या ईडी का भवन हो या फिर सुप्रीम कोर्ट का भवन हो या सीवीसी का भवन हो या जो भी संस्थान आपको जो लगते हैं कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन है, उस पर जो पैसा खर्च हो रहा है उसमें सिर्फ वेतन और पेंशन, इसके अलावे हम खर्च पाने की स्थिति में कुछ भी नहीं है। अब आप कल्पना कीजिए इस देश में एजुकेशन पॉलिसी जो लाई गई, उस एजुकेशन पॉलिसी के तहत हमने मार्केट इकोनॉमी से इस देश की एजुकेशन को जोड़ने का प्रयास किया। हमने यह प्रयास किया कि हायर एजुकेशन जो इस देश में करेगा उसको कितना लाभ होगा और उसके जरिए कितना उसकी ट्यूशन फीस बढ़ जाएगी। हम प्राइवेट सेक्टर के हाथों में एजुकेशन सेक्टर को देने को भी तैयार हो गए और हमने बाकायदा एक पूरी पॉलिसी बना दी। लेकिन यह पॉलिसी बनी और इसके बाद इस देश को छोड़ने वाले हायर एजुकेशन के लिए दुनिया के अलग-अलग देशों में, यहां तक कि छोटे-छोटे देशों में भी जो इससे पहले भारतीय पढ़ने नहीं जाते थे वह भी जाने लगे, क्योंकि हमारे पास कागज का एक पुलिंदा है, एक ऐसा पुलिंदा जिसमें हम कागज हिला सकते हैं, कह सकते हैं कि हमने एक पॉलिसी बनाई, लेकिन जमीन पर वो कैसे लागू होगी हम नहीं जानते। हमें जादू की छड़ी चाहिए, ऐसी जादू की छड़ी जिसके जरिए इस देश की सेंट्रल यूनिवर्सिटीज का बजट कम से कम हम पूरा दे पाएं। एक ऐसा जादू और काला जादू चाहिए जिसके जरिए इस देश में मेडिकल और एजुकेशन और हायर एजुकेशन, यहां तक कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ एजुकेशन भी इस देश के युवाओं को हम देने की स्थिति में कम से कम उसका बजट डेवलप कर पाएं। उस बजट के जरिए हम दुनिया के अलग-अलग पीरियडिकल्स जो निकलते हैं कम से कम उसे ही लाइब्रेरी में रख पाएं। यह भी रख पाने का बजट हमारे पास नहीं है क्योंकि हमारे पास जादू की छड़ी नहीं है। और जादू की छड़ी का जिक्र होते ही हमारे जहन में एक सवाल और है। पार्लियामेंट के भीतर तो आपके पास जादू की छड़ी नहीं, आप सिर्फ नकार सकते हैं कि देश में महंगाई नहीं, अर्थव्यवस्था पटरी पर है, लेकिन जिसे महंगाई संभालनी है, जिसे इस देश की इकोनॉमी को बताना है, वह आरबीआई कहती है असंभव सा हो चला है, रेपो रेट नहीं बढ़ाएंगे और इस देश में बैंक अपने ईएमआई को नहीं बढ़ाएंगे तो हम महंगाई संभाल पाने की स्थिति में नहीं आ पाएंगे। हमारे पास पैसा नहीं बच पा रहा है, हम दूसरा कोई उपाय कर नहीं सकते हैं। इतना कर सकते हैं कि इस देश में लोग पैसे से कुछ खरीदना बंद कर दें, यानी कंज्यूमरिज्म जो है वह बंद हो जाए।
क्योंकि अगर पैसा उस रूप में रोटेट करेगा तो महंगाई बढ़ती चली जाएगी, खुद ब खुद लोग सामान नहीं खरीदें और इस रूप में अगर इकोनॉमी को ठप कर दिया जाए तो महंगाई कम हो जाएगी। इस फिलॉसफी के तहत आरबीआई हाथ खड़े करती है। इसीलिए ध्यान दीजिए, अप्रैल के महीने में जो चार परसेंट रेपो रेट था, मई के महीने में वो चार दशमलव चार जीरो होता है, जून के महीने में वो चार दशमलव नब्बे होता है, अगस्त के महीने में वो पांच दशमलव चालीस हो जाता है। यानी इस देश के भीतर में जिसने अप्रैल में बीस लाख का लोन बीस साल के लिया, उसको उस वक्त जो चुकाने पड़ते उसकी एवज में अब चुकाने की परिस्थिति बढ़ते बढ़ते लगभग छह लाख बढ़ गई। यानी उस वक्त चौदह लाख से बढ़कर आज की तारीख में बीस लाख हो गई। अगर उस समय तीस लाख का लोन लिया था तो उस समय अगर आप बाईस लाख चुकाते तो आज आपको तीस लाख चुकाने हैं। उस समय पचास लाख का लोन लिया था, अप्रैल के महीने में चुकाते तब आप हो सकता था कि आप लगभग बयालीस लाख वापस चुकाने पड़ते, अब चुकाने में पचास लाख पार कर गए, यानी ओरिजिनल और उसके ऊपर इतना इंटरेस्ट। आरबीआई हाथ खड़ा कर रही है, सरकार नहीं मानती है, क्योंकि सरकार को भरोसा है कि जादू चल जाएगा और जादू के आसरे इस देश की इकोनॉमी पटरी पर आ जाएगी। वो कोई भी जादू हो, इस बात का जिक्र इसलिए है क्योंकि जिनका पैसा बैंक में जमा, उसी बैंक में उस जमा राशि पर इंटरेस्ट को लेकर, यानी ज्यादा आपको इंटरेस्ट दिया जाए, इस पर सरकार ने अपने मुंह पर उंगली रख ली और यह कहकर रख ली कि दरअसल बैंक इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाएंगे, यानी आपके पैसे पर इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा, बढ़ाया नहीं जाएगा, लेकिन अगर आप बैंक से पैसा लेते हैं तो वो बढ़ते बढ़ते इतना ज्यादा बढ़ जाएगा कि आपके रुपए की कीमत ही कम हो जाएगी, और वो कम ना हो इसके लिए जादू चाहिए। एक ऐसा जादू जिसके जरिए हम इस देश में मुफ्त राशन घर घर तक पहुंचा सकें। और मुफ्त राशन पहुंचाने के लिए कोई बहुत पैसा नहीं चाहिए। अगर आप राज्यवार भी देखिए तो सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश को पैसा चाहिए। दो हज़ार बीस में जब पांच किलो मुफ्त अनाज का ऐलान किया गया, वहां से लेकर अगर आप इस जुलाई तक अगर आप खड़े हो जाएं तो आपको जानकर हैरत होगी, उत्तर प्रदेश में जो खर्च हुआ वह तकरीबन चालीस से बयालीस हजार करोड़ का है। और चालीस से बयालीस हजार करोड़ की क्या हैसियत है? जादू हमारे पास है, सरकारी तंत्र हमारे पास है, हम कहीं से भी इस पैसे की उगाही कर लेंगे। और जीएसटी तो लगातार बढ़ ही रहा है क्योंकि हम टैक्स हर चीज पर लगा रहे हैं। सांस लेना छोड़ दिया है, पानी पीना छोड़ दिया है। हाँ, पानी पर जो बोतल बंद पानी है उस पर भी चीजें महंगी होती जा रही हैं, लेकिन आप चिंता मत कीजिए, राज्यवार राज्य जरा देखने की शुरुआत कीजिए। उत्तर प्रदेश में चालीस से बयालीस हजार करोड़ रुपया मुफ्त अनाज का दो हज़ार बीस से अभी तक खर्च हुआ है। बिहार के भीतर में यह लगभग बाईस हजार करोड़ खर्च हुआ है। पश्चिम बंगाल के भीतर लगभग अट्ठारह से उन्नीस हजार करोड़ रुपया खर्च हुआ है।
उत्तराखंड में लगभग ये सिर्फ 2000 रुपए खर्च हुए, 2000 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। झारखंड में ये लगभग 9000 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। आप कहेंगे इस खर्च का क्या मतलब है? इस खर्च का मतलब यह है कि इस देश में जो सरकारी संपत्ति कॉरपोरेट को दी गई उसकी तादाद और बैंकों में जो रिटर्न ऑफ किया गया उसके जरिए जो इस देश के राजस्व चूना लगा है, उस चूने की तुलना में जो मुफ्त का अनाज दिया जाता है वह आधे से भी कम है, क्योंकि अनाज बांटने में सरकार का खर्च तीन लाख चालीस हजार करोड़ के लगभग का हुआ, जो अब बढ़ गया होगा और लगभग तीन लाख सत्तर हजार करोड़ तक पहुंच चुका होगा। तो यह रकम तो बड़ी छोटी सी है, लेकिन फिर वही सवाल, यह पैसा आ कहां से रहा है और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पैसा है क्यों नहीं? इस देश में वेतन और पेंशन के लिए भी पैसा टैक्स पेयर से कैसे लेना है और उसी को वापस वेतन के तौर पर कैसे देना है, इसके अलावे हमें कोई दूसरी इकोनॉमी की साइकिल चलानी आती नहीं है, क्योंकि हम अभी तक जादू दिखाते रहे। यह जादू राजनीतिक था, यह जादू अंतर्राष्ट्रीय तौर पर खुद को मान्यता दिलाने का था, यह जादू दुनिया भर में घूमते हुए देश का पैसा खर्च करते हुए और अपने हवाई जहाज में भी 9000 करोड़ रुपए और जड़ दिए गए क्योंकि वो जहाज और सुरक्षित हो जाए, उस पैसे को खर्च करते हुए दिल्ली के बीच में भी अब एक सेंट्रल विस्ता बनाया जा रहा है, जिसके जरिए नई इमारत खड़ी होगी और उस नई इमारत के जरिए लोकतंत्र का राग कहीं ज्यादा मजबूती से गा जाएंगे, क्योंकि यही तो वो जादू है। देश में पैसा नहीं, सेंट्रल विस्ता बनेगा। देश में पैसा नहीं, हवाई जहाज चाक चौबंद होंगे। देश में पैसा नहीं, हमारे प्रोटोकॉल के तहत जो छह गाड़ियां एक तरीके से एक शानदार रूप में चलती है, जिसकी हर गाड़ी की कीमत करोड़ों में है, वह भी हमें मंजूर है, क्योंकि हमारे पास अभी तक जादू था। इस जादू के आसरे हम गवर्नेंस को हाँकते चले आए, लेकिन यह जादू 2024 तक कैसे टिकेगा कोई नहीं जानता है। और इस देश की सामाजिक आर्थिक परिस्थितियां अगर डामाडोल होती है तो वह जादू जब उतरने लगता है तो नीतीश कुमार सरीखे लोग इस देश में हंगामा कर सकते हैं, वो बता सकते हैं अब आपके जादू से देश नहीं चल पाएगा। तो राजनेता इस देश के जो पहले आप भ्रष्ट मानते रहे, ईडी भेजते रहे, लेकिन अब धीरे धीरे हर नेता समझने लगा है कि इकोनॉमी अगर आप नहीं संभाल पा रहे हैं तो अब बोलने का वक्त आ गया है। विपक्ष की एकता आपके खत्म होते जादू के साथ तो नहीं जुड़ गई। विपक्ष के भीतर से विद्रोह के बोल आपको लेकर और एक झटका देने की स्थिति में कहीं आपके काले जादू का जो शोर था इससे पहले और जो ऑरा था वो खत्म होने के साथ तो नहीं जुड़ गया। और इस देश के भीतर में विपक्ष अपने राज्यों की आर्थिक स्थितियों को ना संभाल पाने का भी ठीकरा इसलिए आप पर फोड़ रही है क्योंकि आप जादू करते चले आए और जादू के आसरे आपने टैक्स को भी मोनोपोलाइज कर दिया जो पूरी तरीके से सेंटर के हाथ में आ जाए।
यानी एक ऐसी अर्थव्यवस्था का खांचा इस देश के भीतर में खड़ा गया जहाँ पहली नजर केंद्र की पड़े। 2014 ठीक था, 2015 ठीक था, 2016 ठीक था, 2017 ठीक था, लेकिन 2017 से पहले दो निर्णय और 2018 तक भी स्थितियाँ इसलिए अनुकूल रखी गई क्योंकि 2019 में चुनाव में जाना था। तो जो भी पैसा जहाँ से लिया जा सकता था लिया जा रहा था। पॉलिटिकल फंडिंग में तेजी थी, इस देश के भीतर में डिसइन्वेस्टमेंट रवानगी पर था, प्राइवेटाइजेशन को लेकर जबरदस्त शोर था और इन सब के बीच डीमोनेटाइजेशन और उसके बाद आपने कीमतें लगानी शुरू की कि किसकी क्या कीमत होगी, तो वो मोनेटाइजेशन की जो सोच थी, ये सारी सोचों का कॉकटेल और उसके बाद कोविड की परिस्थिति ने देश के सामने एक ही सवाल खड़ा किया, अगर आप जादू नहीं जानते हैं तो इस देश में 2024 से पहले की जो स्थिति बन रही है उसमें आपको आज तो आपने काला जादू कहा है, कल आपको ऐसे ही इस देश को बरगलाने के लिए, भटकाने के लिए और विपक्ष की खोखली राजनीति को अपने पीछे लगाने के लिए, जिससे आपकी महत्ता बनी रह जाए और वह जादू काफूर हो जाए, तो देश की इकोनॉमी संभले कैसे, कोई नहीं जानता है। हार गए तो जो आएगा वह चीजों को संभाल नहीं पाएगा, जीत गए तो फिर जादू का ऑरा बरकरार रखते हुए इस देश में एक ही सच बताया जाएगा, जो चुनाव जीतता है वही सही है, बाकी चीजें सही नहीं है। और उसके बाद इस देश में अलग-अलग जगहों पर सड़कों पर राग भक्ति रस के जो गाए जाएँगे उसको रोकने वाला कोई नहीं होगा। लेकिन जादू काफूर हो चला है और देश को एक नए जादू की जरूरत है, वो जादू कोई सा भी हो, बिना उसके इस देश को संभाले कौन और संभले कैसे। शायद अब आरबीआई की किताब भी बड़ी कमजोर पड़ गई है और अर्थशास्त्री जो सलाहकार के तौर पर बैठे हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री में और पीएमओ में, उनके सामने भी अंधेरा छा रहा है। वो बरगला रहे हैं लेख लिखकर, अंतर्राष्ट्रीय तौर पर लेख लिखवाकर, आईएमएफ की नीतियों को मानते हुए उनसे कर्ज लेकर, वर्ल्ड बैंक की नीतियों को भारत के भीतर लागू कराने को लेकर और जितने भी अंतर्राष्ट्रीय तौर पर मदद के लिए उनके लिए एक अनुकूल रास्ता और कारपेट बिछाते हुए कि इस रेड कारपेट के नीचे ही वो जादू है जिस जादू का इंतजार देश को है। आपको भी वो जादू देखना है, इंतजार कीजिए, चिंता मत कीजिए। 2024 तक वो जादू का असर आपको नजर आने लगेगा जब बात आपके घर की चौखट तक और वहाँ से होते हुए आपके डाइनिंग रूम में पहुँच जाएगी। जब आप भोजन करने बैठेंगे तब सवाल होगा, क्या वाकई जादू काफूर हो गया है या इस देश को जादू के आसरे ही चलाना है? आइए इंतजार करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।